जोहार आज इस मन्त से मैं भारत की पचास पीसदी महिला अबादी एवब नौफिसदी आदिवासी समाज के आवाज के रूप में आप सभी के समक्ष खड़ी हूँ आज अपनी बात कहने है कि पूर्व मैं बाबा तिलका माजी बिर्सा मुंडा सिद्युकानों फूलों जानों खंडा बील जैसे वीर विरांगनाओं को नमन करती हूँ हम आदिवासियों की कहानी लंबे संगर्शों एवं कुर्बानियों की कहानी है और हमें अपने मापुर्शों एवं विरांगनाओं पर गर्व है क्योंकि हमारी इतिहास आदिवासियों इतिहास स्वतावियों के प्रतिशोत संगर्श की आग से तपा हुआ खून से लिखा हुआ इतिहास है जिसे हमें सारे आदिवासियों पर गर्व है आज इस मंच पर मंचासीन आगर निया सभी अभी अमाने निया गन को और खास कर हमारे साथिया आप आज भी पार्टी के नेता कारेकरता गन खास करके सुनीता मैम जी को और यहां उम्डा ये जन सैलाब आप सभी को हूँ जोहार है आज ये उम्डा एस्तिहासिक इस मैदान में सैलाब इस बात की गवाही दे रहा है कि लोग तंत्र को खत्म करने के लिए जिस तरीके से तानाशाद ताकतों ने अपना कदम बढ़ाया है उसको अंध करने के लिए ये संकल्ब सभा यहां पे अमंत्रित हुई है जिसमें आप सभी जन भारत के हर एक देश हर एक प्रांच से आई हुए है आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत बढ़ाई कि आपने हमारी ताकत को इंडिया गडबंधन की ताकत को बढ़ाया है आपके यहां उपस्तित होने से हम सब मंचा सीन जितने पार्टी के कारी करता है पार्टी के वान्य गंड है सभी को ताकत मिलती है क्योंकि हमारी ताकत आप सब यहां भारत की 140 करोड की जनता है जिनका बहुत जिनका सिंब्मत जिनका ताकत हम सभी को मिला है आज भारत में बाबा साहिब जी के सम्विधान के प्राप्ट जितनी भी ग्यारंटियां है उन सभी को NDA सरकार के द्वारा उसे नश्च किया जा रहा है इनकी ग्यारेंटियों की ग्यारेंटि कौन लेगा जिनोंने एक एक करके हमारे सम्विधानिक संस्थाओं के सम्विधानिक मूल्यों को तहस नहस किया है जिस धंग से आज बेरोजगारी चरम सीमा पर है जिस धंग से आज मेहगाई सात्वे आस्पान पर है जिस धंग से पूरे देश में नफरत की आख सलाई जा रही है जिस जंग से हर एक जाती हर एक वर्क के अधिकारों की रक्षा के लिए भी यहां कोई नहीं खड़ा हुआ है क्या कोई भी इस देश में बड़ा नेता हो जाए वो सबसे बड़ा नहीं होता है आज भारत की जंदा सबसे बड़ी है अगर कोई दल बहुत अपने आपको शक्तिसाली समझता है लेकिन भारत की 140 करोड की जंदा से जादा शक्तिसाली और ताकतवर नहीं हो सकती है आपकी एक उंगली इस उंगली का इस्तिमाल करिएगा आने वाले आगामी चुनावों में इस उंगली से हमारे गटबंधन इंडिया गटबंधन के लोगों को मजबूती दीजेगा क्यूकि अगर आपको अपना देश बचाना है आपको अपना लोगतंत्र बचाना है आपको अपने हतिकार हक के लिए लड़ना है तो आप लोगों को खास करके अपने इस वोट का चुनाव सही धंक से करना होगा आज 31 मार्च है, दो मही में पहले इसी दिन 31 जनवरी को हेमन जी को जेल में डाला गया दो महीरे से जेल में है, अर्विन केज्रिवाल जी पिछले 10 दिनों से जेल में है आज तक आरोप सावित नहीं कर पाए है कि किस लिए इतने दिनों तक उन्हें रखा गया है आप जनता जनार्दन है, आप महा अदालत है, आप से जादा ताकतवर कोई नहीं हो सकता है तो आप अपनी मजबूती को, अपनी ताकत को आने वाले सब समय में दिखा देना है कि पीछे बैठी यहाँ इंडिया गट बंधन को इतना मजबूत कीजिएगा कि आपने सामने खड़ी ताना सा ताकत को यहाँ से उखाड फेकना है और मेरा यही कहना है यह भूमी, यह मैदान की मिट्टी, राम जी की, राम लीला की कहानी बताती है हम सभी को यह याद रखना है कि श्री राम भगवान जी ने अपने यूद करते समय में भी नीती, नियमों और आदर्शों का पालन किया था और जिस तरीगे से उन्होंने शक्तिशाली होते हुए भी हमेशा धैर एवं शेहनशीलता दिखाई है और जिस तरीगे से उन्होंने ज्यानी होते हुए भी ज्यान पाने की ततपरता दिखाई थी और जिस तरीगे से युद्य में अपने प्रतिदंद्यों को हरा करके भी उन्हें सम्मान की द्रिष्टी से देखा था आज हमें सब को भगवान श्री राम जी के आदर्शों को सच्छे धंग से समझने की जरूवत है आने वाले दिनों में आप सभी का मजबूती आप सभी का गडबंधन आप सभी का आशिरवात हम सब को चाहिए अंध्वे सिर्फ मैं इतना कहना चाहूंगी जारखंड जुकेगा नहीं इंडिया जुकेगा नहीं और इंडिया रुकेगा नहीं मैं अपनी बातों को इस जोस के साथ ये कहना चाहूंगी जैहिन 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 जोहार साथियों बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा मैं कलपना सुरेन जी का और इसी कोई भी पार्टी जनता से उपर उठकर काम नहीं कर सकती है जनता ही सबसे ताकतवर है जनता से वहाँ पर यावान करती हुई कि आप लोग अपने वोट के जरिये इंडिया गडबंदन को मजबूत करिये और आप अपनी ताकत अगर लगा देंगे तो फिर मौजूदा सरकार जो कर रही है वो खत्म होगा दो महीने से हमन सुरेन जेल में है आज चक उन पर कोई आरोप साबित नहीं हुआ है लोग तंत्र खत्म करने की कोशिश हो रही है पार्टी कोई भी हो जन्दता से बड़ी नहीं हो सकती है